चलो दोस्तों वेलकम बाग टुद चानल कॉमर्शीरोज और आज हम स्टार्ट करेंगे सबसे इंपर्टन टॉपिक जो आपकी क्लास 11 में सबसे इंपर्टन टॉपिक था डाइपोस जनल इंट्रीज अगर आप एक चाप्रन जनल इंट्रीज अच्छे से कर लेते ना कभी भी अकाउंट्स के अंदर आपको कभी भी प्रॉब्लम नहीं आती और यह सीरीज लाने का यही परपस है कि अब अच्छे से कर लो ताकि क्लास 12 के अंदर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए ठीक है ठीक है ठीक है प्रॉमिस करा करो कि सर हम आपको बहुत अच्छे से करके दिखाएंगे सर अगर हम नहीं अच्छे से करके दिखाएंगे तो आप हमारे साथ कुछ भी कर सकते हैं ऐसे प्रॉमिस करके दिखाएंगा तो प्रॉमिस करो या अपने आप अब आपको पता है देखो मैंने आपको एसेट समझाया है एसेट क्या होता है सब्सक्राइब लिए क्या होता है ऑपके दिमाग में सब और अत्या है तो तो चीसर एक डाडि का करते हैं तो ध्यान से देखो assets और expenses euro assets और expenses expenses ठीक है और एक होता है capital the capital liabilities और revenue मैंने पूरा नहीं लेखा आप पूरा लिख लेना assets expenses यह एक block होता है capital liabilities और revenue एक block होता है ठीक है मुझे नहीं पता आज से पहले आपじゃあ realities कैसे करते तो उससे जादा मैं भूलो difficult method कोई नहीं हो सकता modern method को follow करो प्रॉपर्ली उस जर्नल एंटरी को classify करो assets capital liabilities revenues के अंतर अंधर उसके बाद मेरी यही वाला formula लगाओ this is modern basis of accounting और तुम देखना चुट्कियों की तरह सारी general entries तुमारे खात में होएगी यकीन मानना इस वीडियो को ध इकतनी आने वाली ठीक है अब देखो assets and expenses जब increase होएंगे बच्छों को क्या करेंगे और जब यह decrease होते है तो क्या होते है credit capital liabilities or revenue जब increase होते है तो क्या होते है credit और जब decrease होते है तो क्या होते है debit अगर आपने यह वाला rule अपने mind में एक बार set कर लिया ना कभी भी in future कितना बड़ा course कर लेना आपको कभी भी कोई problem नहीं होने वाली guarantee ठीक है assets expenses एक basically भाई-भाई है ठीक है यह जब increase होएंगे तो debit करना जब decrease होएंगे तो credit करना जब decrease होएंगे तो क्रेडिट करना जब decrease होएंगे तो क्या करना इसको लेन कर लो इसको लेन कर लो यार इसको लेन कर लो यह जब कर लिया तो नहीं और कुछ अच्छा करना चाहते ठीक है नहीं अच्छा करना चाहते है देखो जो अच्छा करना चाहते है वह इस वीडियो पर आया होगा वरना देखने वाले तो अभी भी रीजी देख रहे रहेंगे ठीक है आगे बिजनस में कितने पैसे लगाई कैसे लगाए 50,000 और बिजनस में चेक लेकर गया इसने बिजनस में अब देखो कैसे लगाएं और यह जो चेक लेकर गया तो कंपणी का बैक अकांट बढ़ा होगा यह से कंपणी का कैश उड़ा होगा और कंपणी का जो का क सबसूम क्रफे बिजसन का इप्रदेखो देखो Summing तो में चेक में तो बिजनस के लघ लेकर गये तो मेंट आइक कैस ट्लक क्रेड करने करते हैं अब छहाँ चैपिलन तो तो क्या करते हैं सब करते हैं तो चरूसांगे करते हैं深夜 दिक्रीट करते हैं । तो आपकी जर्णल एंट्री तेयार हो गई, cash account debit, bank account debit to capital, तो जल्दी से नीचे देखो, journal entry को देखो, cash account debit to capital, bank account debit to capital, और एक merge, एक combined entry विंट पास कर सकते हो, छीक है, इन्होंने दो entries करके दिखाई ही न, आप combined entry ऐसे पास कर सकते हो, cash, account, यार मेरी थोड़ी से राइटिंग ना, बहुत जादा अच्छी है, पहले बहुत अच्छी थी, किसी की नजर लगे, ठीक है, पहले बहुत अच्छी थी, मैं सच्छी बता रहा हूं आपको, bank account debit, मेरे स्टुडेंट्स बता देंगे, पहले वाले के, सर पहले कितना है, एकदम मोधी की तरह लिखते थे, अभी पताने कुछ नाइम से करा हूंगे, cash अगा, debit, bank account debit to capital, ठीक है, to capital, कितना, देखो, cash कितना है, 50,000, bank कितना है, bank में कितने पैसे लेगे, 5,00, और capital 5.5,00, तो, basically, there are two ways, I would prefer, कि आप क्या करो, combined entry pass करो, क्योंकि आप class 12th के student हो, class 11th के student होते तो, आप उनको पहले split करके दिखा था, split, split, not split, split, क्या भाईया, पहले ये वाली entry pass कर ले, फिर ये वाली entry pass कर ले, आप बड़े बच्चों चोंगे हो, combined entry pass कर, ठीक है, इसको compound general entries भी उटोते थे, क्या बोलते थे, compound general entries, ठीक है, सर हम बड़े होगे, पता भी नहीं चलता, हाँ, दो साल तो घर पही बैठे रहे सर, ठीक है, सर रिलेवेंस तो ऐसी चलेगी, देंसे हम पढ़े नहीं, यार अब पढ़लो ना, अब पढ़लो, अब तो सारे board exam सोगे रभी होईगी, मैं हूँ आपके साथ, चलो, he deposited 5,000 out of cash in the bank, he deposited 5,000 out of cash in the bank, तो उसने क्या करवा, अपने cash, उसके पास जोए ना, उसके shop के अंदर 5,000 रुपे पढ़े रोगे रोगे रोगे, अब cash और bank की बात करें, तो cash और bank की बात करें, cash account की बात करें, bank account की बात करें, दोनों ही क्या है, asset, cash बढ़ रहा है कि कम हो रहा है, cash तो कम हो रहा है, bank increase हो रहा है कि decrease हो रहा है, increase हो रहा है, दोनों ही asset है, तो bank अगर increase हो रहा है, debit cash अगर degrees हो रहा है तो क्या करेंगे credit मेरे बाले formula से चलो asset जब increase होती है तो debit जब degrees होती है तो credit entry आपास करोगे चल्दी से bank account debit to cash क्या पास करोगे bank account debit to cash चीक है sir समझे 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 purchase goods for 5000 against cash goods purchase करके लाए 5000 रुपे के किसमे cash goods purchase करके लाए 5000 के cash sir हमारे पास goods जाए yes goods को increase करो sir हमारा cash आएगा के जाएगा sir cash हमारा जाएगा 5000 से कम होएगा तो cash अगर कम होएगा cash मेरी asset है asset अगर कम होगी तो क्या करेंगे credit करेंगे cash तो लीचे लिखेंगे credit पे debit में क्या लिखेंगे लेकिन गूट्स को हम फो लेंगे क्या परंसीं क्या बोलेगे यहां पर ऑपतररेंगे यहां पर इसे इसको लिखेंगे एसे अनुक्त करूंड आथ औरेश न слов Fifanya आ आखके ऐंदर यहां पर मतलब करेंगे और तराक धि करसे 2 टा बसे 6 Bears यहां अब देखो, assets दो तरी की होती है, एक होती है, current assets एक होती है, fixed assets, अगर मैं fixed assets की बात करता लो, अगर यहां पे मालब आपने machine भी purchase करी होती, तो आप यहां पे machinery account debit, लेकिन देखो, आप यहां पे current assets की बात करोगे न, जब आप current assets purchase करते हूं, तो उनका intention क्या होता है, कि सर हम उ इसे के लिए मोटेव होता है तो जब भी आप अपने स्टॉक को पर्चेस करते हो तो लिखते हो पर्चेस वह आपका क्या होता है एक्सपेंज चीक है और जब भी आप अपने स्टॉक को सेल कर रहे होते हो जब आप अपने स्टॉक को सेल कर रहे होते हो तो आप लिखते हो से चीज में ईपको बता हो छोटीसी चीज है आप बार बार को सी इंदर गलम इंट करते हो अपने mind के ऊवड़िए क्श हो तो है differences करें तो current assets का main purpose की होता है purchase करने का विपाउस सर हम इसको future में क्या करेंगे within one year हम इसको sell करेंगे हमारा profit earn करने का intention होता है तो current assets बोले तो हमारे goods बोले तो हमारा stop तो जब भी आप इसको purchase करते हो तो entry के अंदर goods नहीं लिखते हो आप जर्नल एंटरी के अंदर लिखते हो purchase क्या word उसकरते हो purchase और जब आप इसको sell करते हो तो आप word use करते हो क्या sales तो purchase क्या है आप कुछ purchase करके लाए वो क्या है आपके लिए expense expense जब increase होता है क्या करते हो debit और जो sales है sales बिटा sales से क्या निकल क्या आता है revenue revenue मतलब profit capital liabilities revenue revenue जब increase हो रहा है तो क्या करते है जल्दी बताओ credit करते है तो जब sales आएगी ना question के अंदर हम उसको क्या करेंगे credit करेंगे because जब revenue increase होता है तो उसको क्या करते है credit करते है accountancy is fully logical I know students benefits वो लोग क्या करते है एंट्री रटने की कोशिश करते हैं कि अगर यह वाली entry आगे ना हमें पता है किसको debit करना है किसको credit करना है रट लेते हैं कितना रट होगे ठीक है रटने के लिए इकनोमिक्स है रटने के लिए English है ठीक है math के formulas तुम रटने ही मारते है क्योंकि उनका लॉजिकल ही कुछ derivation तो होती नहीं है ठीक है आगे point no.4 purchase a building and pay 2.5 lakh अब देखो building purchase करें तो यहां पर purchase account को debit करोगे यहां पर करोगे building account debit तो building account debit to bank वेटा check से purchase करें इसलिए बीचे to bank आएगा cash नहीं आएगा 2.5 lakh 2.5 lakh building देखो मेरी assets ठीक है building क्या थी asset asset जब increase वेगी debit करोगे bank मेरा क्या है asset और पैसे तो जा रहे है ना तो asset कम हो रहे है तो क्या करोगे जल्दित तो credit करोगे ठीक है yes sir yes sir अब समझ में आ रहे है ठीक है बहुत बढ़ी है समझ में आ रहे है तो like करके बताओ ठीक है like करो जल्दी से पता चलीगा कि ठीक है students को समझ में परचेस गुद्स रहे हरी and company for 1 lakh रुपीज देखो कुछ भी नहीं बोल रखा cash परचेस करा credit परचेस करा अगर ऐसी information होती हमेशा क् क्रेडिट में परचेस करा ठीक है परचेस करके लाए हरी and company से goods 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 कित्ते के 1 lakh रुपीज से credit परचेस तो हरी आपको क्या बन जाएगा इनक्रीट तो क्या करते हैं डेट देखो उसी पॉइल इसे मैंने आपको बता है उससे सब कुछ वहींगा अरीब पॉन इसके मैंने उधार से परचेस कर रहें तो यह मेरा क्रेडिट क्रेटर बोली तो लाइबरेटी लाइवरेट जब इंक्रीज होईगी तो क्या करूंग हुआ क्रेडिट ठीक है चल आगे सोल्ड गुट्स पर कैश 50,000 देखो सेल्स के एंट्री आगे के बुट्स को आपने सेल करा 50,000 का कैश के अंदर तो कैश अकाउंट डेबिट अब बेड़ा तुमने किजी को समान बेच आ रहा है कैश और कैश का है मेरा एसेट इंक्रीज हो क्रेडिट करते है तो क्रेडिट करते है तो क्या करा ठीक है येस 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 सोल्ड गुट्स को सेल करा किसको रमेशन कंपनी को 25,000 के अंदर गुट्स को सेल करा देट करते है कर देट चाहरों तोा देटर हमारा ऐसेट येस अत्रों कर वार्थ है देट करते हैं तो डेटर अपंट डेटर अपेंट को इसको आपने चूछ उदहार पे बेचे ते वापस आपके गूड्स के आने के लिए टीफेक्टिब मितले समान वापिस कर दें उसमें 5000 का अब हमारा जो डेटर है वो 5000 से कम वह नहीं वह यह सर और डेटर हमारा एसेट है एसेट जब डिक्रीज होती है तो क्या करते है तो नीचे कौन जाएगा जर्णल इंटरी किया नीचे नीचे मतलब क्रदट सापर कॉन लिखोगे किसको लिखोगे तो विसको करे निचे तो क्रेड़ का रविक और एपर क्या लिखोगे सेजर्स इंटर्न कों डिबिट को अर्मेश ना कम्पर सेल्स रटन का लॉक्स का हो τबक है जब डिख्री जब होता है इसको पढ़ सकते हो लेकिन यह मैं आपको समझा रहा हुँ इसका screenshot ले लो फटाफट से question का तो screenshot लेके दुबारा से question को कोशेश इसी कोशेशन को अगर आपने स्वांग कर लिए इसी कोशेशन से सारी चीज हो जाएंगी और भी मैं काफी सारे कोशेश कर वाऊंगा ठीक है गुड्ज रिटर्ण बाइं मेसर्ज रमेश और कंपनी रिटर्ण टू हरी और कंपनी आट कॉस्ट प्राइज दाट इस यूंड हरी हरी कौन था जोस्तों हरी कौन था परचस्कि đến tomar उप्रूश परओस मेरीफ सब्सक्रा भाइं में रे की डिज़िए करते हैं इसको परेंट रिपी कर दिभी तो यहा पर एंटरी कहा है पास करोगे देखो कर देखो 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 है एक फर्टी इपर्चेस करते हो तो आपके माली चीज पर बापिस करें अब ज़ब hail अब आपकर लिए तो क्या सतुन आप इस से पाव ट्रिपर कर दोगे हैं तो आपoj दोगें और हरी कंपनी आ gemacht ट्रेइे चलते हैं अब पैसे मांगे है क्या हम सिस्टाइब तो अब सालिरिक गे। तो devit क्रेडफ काम होगाुत थैनने मेटर्प सब्र 50000 alerts क्रेडफ किया करेडब करते सब्सक्राइल पर लिए चुद्रेकरी कित्यकिं सब्सक्राइब टू किया है। तो आपने अपने अपने के लिए पेड रेंट फॉर रेजिदेंस के लिए नितिन वाई चेक्ट तो यह क्या होगी ब्राइंस भाई पर्सनल परपस के लिए मतलब आपने अपना रेंट पे करने के लिए पेड रेंट फॉर रेजिदेंस ऑफ नेटेंट 10,000 वाई चेक्ट तो आपने बैंक में से पैसा निकाला और किस चीज़ के पैसे दिया अपने रेंट के पैसे दिये ठीक है दोस्तों जल्दी से बताओ ये क्या हो जाएगा आपक क्या है द्रैंस क्या है द्रैंस क्या है द्राइंस र्मारी का पड़ा को कंटिये गर्थी अप्रेंस व्याट रत करती है अब द्रैंस को मैंनस कर था ख़रा तना आफम शूष्चांटितर रहा है таких और पूरी माश्त देख रिए होगा कोई से frequent मानश मैंस से माइनस गरी पर council एक्वेशन में तो अपर करेंगे तो था है तो इन जगा आपका अशेट कम होगी तो यहां पर क्या है आपका अशेट कम हो गया ठीके सर बहुत बढ़ी है सर यह तो कफीजी लग रहे है आप पढ़ते थे देबिट वर चमसें पर यह सब आप पढ़ते थे पालतू की चीज़े भाई ऐसे पढ़ने की जुरुत नहीं है इसके ओपर में इस भी फॉर्मला आप लोगों को समझाते हैं एबरीधिंग के स्कॉंसेट से ठीक है पेड इलेक्रिसिटी चार्जेश 10,000 रुपीज 1,000 इन कैश तो इलेक्रिसिटी चार्जेश आपने प्ली करें इलेक्रिसिटी का है हमारे एक्सपेंस से एक्सपेंस इंक् जाये का डिएश दोस्तों हमारा एसे ए कम हो जाएगा क्या कर दोगे क्रेडिट का थी कहें मजा आ ना चीए टिकें ठीक है ओके सुटीय अगए टेलिफोन चार्जेश वाजनिकाश डेलिफोन चार्ज आपने पेगरें 5000 केश अगें टेलीफोन एक्सपेंसिकाउं देट करते हैं और अग्बधानु से कुक्त करते हैं तो फन्डीचर अकॉंट हमारा अवे 25,000 प्रिए क्रेडिट करते हैं और अगना अगे तो हरी कौन था हमारा ट्रेटर को हमने कितने पैसे पैसे करें तो बैंक बैलन्स हमारा कम हो जाएगा डिक्रीज कर रहा है क्रेडिट कर दोगे और हरी हमारा क्या था लाइबलेटी जब कम होगी तो क्या करोगे जब कम होती है तो क्या करते हो तो हरी अकांट डिबिट टू बैंक चीक है चलो हरी अकांट डिबिट टू बैंक 50,000 50,000 ओके आगे रिसीप फॉम मेशर मेश रमेश एंड कंपनी 15,000 बैं चेक तो रमेश एंड कंपनी से कितने पैसे आ गए आपके पास 15,000 आ गए चेक से अरे रमेश कौन था भाही तुबारा डिटर था देखो पॉइंट नबर से में देखो पॉइंट नबर से रमेश को आपन और में पैसे आ तो चया कर दिया हमने क्रेडिट कर दिया तो ऑ् tuna आपर अजया वह एंसन क्लारा ब्लु क्रेछ पॉईंस क्तिक ओंड प्लेग रूपीर का catching advanced balance to be paid on delivery of goods तो अभी आप से किते पैसे देख रहे हैं तो यह एक थोटा सारा special case है इसको ध्यान से mark कर लो इसके अंदर क्या करना होता है तो आपने सिर्फ अभी order place करें place order for goods अभी goods आई नहीं आपके पास you have just place an order and आपने इस case के अंदर 20,000 का advance दिया तो आप यहां पर जो जो पास करोगे सिर्फ इसके इंटरी पास करोगे तो अभी आपने सिर्फ 20,000 रुपीज दी है तो आपके bank account से किते पैसे कम हो जाएंगे जल्दी बताओ 20,000 रुपीज कम हो जाएंगे ठीक है 20,000 रुपीज आपके bank account से कम हो जाएंगे और अभी को आपने advance दे दिया तो अभी अनस आपका क्या बन गया आपका asset हो गया इसको आप increase कर आएसेट इंक्रीज हो गया तो आपके लिए क्या हो एसेट अब यह तुम्हें क्या देनी है ठीक है ओके सर बाकी के 1.8,00,000,000 का क्या करेंगे जब पेमेंट जब करेंगे उसके बाद एंटरी पास करेंगे ठीक है अभी बुट्ट आने तो अभी सिफ हमने और प्लेस करा है ठीक है अब देखो आपके पास ओडर मिला अभी पहले आपने ओडर प्लेस कर रहा था आपको ओडर मिला किसे मिला अजेन कंपणी से तीन लाग रुपे का ओडर था वह भी आपको चेक में कितने पैसे डवांस में देखे गया 30,000 बैलेंस इस तुबी डिसीव अगेंस दिलिभी फिर वही वाला केस है पहले आपने ओडर दिया था अब आपको और रिसीव हुआ तो चुप चाप से जितने पैसे आई है सिर्फोस को रिकॉर्ड कर लो बैंक अकांट डेबिट तु अजेन कंपनी 30,000 अब देखो इस केस में अजेन कंपनी आपका क्या बंग जाता है जाते है क्या कर दोगे क्रिडिट कर दोगे ठीक है बस उसका डिवर्स आपको मेंटालिटी रखने जी चीक है उपर वाले से सूच टेक लिए ना नेक्स पेड 1,000 फो स्टेशनरी के लिए आपने कितने पैसे पेई कर दिया 1,000 रूपी तो स्टेशनरी एकांट डेबिट ट नितिन विड्रिव 10,000 for household expense out of cash नितिन ने कितना विड्रिव करा 10,000 विड्रिव करा for household expenses out of cash ठीक है घर के खर्चों के लिए cash में से पैसे निकाल लिया company के cash में से पैसे निकाल लिया 10,000 रूपे तो यह क्या है drawings personal purpose के लिए drawings ठीक है drawings क्या होती है हमारी capital के तरह तो drawings account debit to cash company का cash balance कम हो गया कितने से 10,000 विड्रिव से ठीक है तो cash हमारा asset है कम हो गया credit कर दिया drawings हमारी capital है capital हमारी कम हो गई तो debit कर दिया so simple भूल जाओ वो सारी चीज़ें तो तुम traditional method करते थे सिर्फ यह वाला method याद रखो के assets और expenses जब increase करेंगे तो debit करेंगे अगर यह learn कर लिया ना तो जब decrease अब करेंगे तो क्या करेंगे credit capital liabilities और revenue revenue का मतलब होता है profits income इसका reverse कर जो जब increase होएगा तो credit जब decrease होगा तो debit बस इत I hope आपको यह वाला question समझ में आया होगा next class के अंदर मैं और थोड़ा difficult वाला question करवाँगा ताकि आपको और better understanding general entries की मिल पाए ठीक है तो general entries की you can expect के 2-3 videos आएंगी इसके अंदर मैं detail और उसके बाद बस मैं आपको leisure करवाँगा and that is enough तो general entry आपको आने चीए leisure आपको आना ची यह this is a fourth video तो तीए दो थीशो राएंगी और आपको सारा का सारा class element का रिवाईज हो जाएगा within no time ठीक है चलो वाए बाए बाए शीरीज अच्छी लग रही है दोस्तों के साथ शेयर करो promise करो के यह सर हम दोस्तों के साथ शेयर करेंगे उनका भी बड़ा करेंगे ठीक है व बाइ बाइ